कप्तान रोहित ने दिखाया बड़ा दिल पाकिस्तानी फैन से मिलने पहुचे रोहित पाक फैन को लगाया गले भारतिय टीम की कप्तान रोहिश शर्मा की फैन फोलिंग केवल भारत ही नहीं पूरे विश्व बर्मे है पाकिस्तान ओ या फिर बागना देश या तमाम देशों में भारतिय टीम की कप्तान रोई शर्मा की फैन फॉलिंग देखने को मिलती है भारतिय क्रिकेटरों में फैन फॉलिंग में रोई शर्मा की फैन फॉलिंग बेजोड है बाराल बात करेंगर एशियो कप की तो इस सब्सक्राइब भारतिय टीम एशियो कप खेलने के लिए यूई पहुँच चुकी है जहां टीम इंडिया पसीना बहाती वे नजर आ रही है 28 अगस को भारतिय टीम पाकिस्तान के खिलाव पहले मकाबला के लेगी और इस से पहले टीम इंडिया जम कर प्रैक्टिस कर रही है आपको बता दें कि टीम इंडिया जब प्रैक्टिस कर रही थी इसी दोरान एक फैन मुमेंट देखने को मिला दरसल रोही शर्मा का एक फैन बड़ी दूर से रोही शर्मा से मिलने पहुचा था जिसके बाद रोही शर्मा ने भी उस फैन को नराज नहीं किया और उससे मिलने पहुचे अब इस पूरे मुवमेंट का एक वीडियो शोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है बज़े की बात ये है कि फैन भारत का नहीं पाकिस्तान का रहने वाला है दरसल अगर आपको पूरी बात की जानकारी दे तो रोही शर्मा एंड कंपनी नेट्स में धमाल मचा रही है लगातार टीम इंडिया ग्राउन पर प्रेक्टिस कर रही है खिलाडी लगातार जमकर पसीना बारे है कि एशिया कप में कमाल करके जीत की हैट्रिक लगाए जा सके इसके अलावा बात करने अगर फैन्स की तो फैन्स भी लगातार ग्राउन के बाहर घंटों अपने खिलाडियों को खेलते हुए देख रही है और उनकी एक जलक पाने का इंतजार कर रही है इसी तोरान शुकरवार को जब रोई शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ पर होने वाले मुकाबले के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे तब पाकिस्तान के कई फैन रोई शर्मा का इंतजार कर रहे थे इसे दोरा ने एक पाकिस्तानी फैन लगातार रोई शर्मा को आवाज लगा कर उन्हें बुला रहा था कि वह उनसे बड़ी दूर से मिलने पहुचा है जिसके बाद हुआ कुछ ऐसा कि उस फैन का दिन बन गया दरसल भारतिये कप्तान रोई शर्मा उसे मिलने पहुचे और सायती ओटोग्राफ दिया और उनसे बड़ी अच्छी तरीके से मुलाकात की इसके बाद ग्रिल होनी के वज़े से फैन लगाता रोई शर्मा को गले मिलने के लिए कहता रहा तब रोई शर्मा ने पलट कर जवाद दिया कि भाई ग्रिल है मैं आपसे गले नहीं मिल सकता इसके बाद भी रोहिश्यर्मा ग्रिल के पीछे से ही उनसे गले मिले आपको बता दें कि रोहिश्यर्मा ग्रिल को लांग करके फैंस मिलने पहुचे थे लेकिन फैंस ग्राउंड के अंदर ना पहुच पाए इसके लिए एक और ग्रिल लगाए गई थी इसके बाद रोई शर्मा उस ग्रिल के अंदर से ही अपने फैन से मिले और उन्हें होटोग्राफ दिया साथ ही फैन्स खुश नजर आए उन्होंने कहा कि आपने हमारा दिन बना दिया अब ये वीडियो शोशन मीडिया पर तेजी से वारन हो रहा है लगतार लोग रोई शर्मा की तारिफ कर रहे हैं फैन ने कहा कि मैं पाकिस्तान का समर्थन करता हूँ लेकिन मैं रोई से विशेश रूप से मिलने आया हूँ और उनके जुनूर और उनके क्लास का मैं काफी बड़ा फैन ही इसके लावा एक और फैन ने कहा कि हमने कभी सोचा नहीं था कि रोई शर्मा हमसे मिलने आएंगे हमें बहुत खुशी है कि रोजशर्मा हमसे मिलने आए हम पाकिस्तान से आए हैं और रोजशर्मा ने हमें गले लगाया है हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है बरहाल आप भी इस वीडियो को देखिए और क्या कुछ आपकी राया है कमन करके जब बताएं वीडियो को इंडिया नमस्कार